जय हिंद सभी को। SSC GD के जितने मेरे अपने कैंडिडेट हैं सबके लिए ये वीडियो हम बना रहे हैं document verification को लेकर के, क्योंकि हम ये वीडियो बनाते नहीं, लेकिन जब आप लोग का सवाल देखने लगे कि सर पढ़ाई में मन नहीं लगता है, कहीं मेरा फॉर्म Reject तो नहीं हो जाएगा, ये सब सोच के हमको भी थोड़ा सा लगा मन में कि आपको कुछ हम क्लियर कर दें। इस वीडियो में हम कवर करने का प्रयास करेंगे कि आप लोग नोटिफिकेशन देखे होंगे, उसमें लिखा गया था इस बार कि आपका सर्टिफिकेट जो है सेंट्रल वाला या और भी सर्टिफिकेट जो भी आपका डोमिसाइल है, पीआरसी है, रेसिडेंशियल जिसको आप कहते हैं, वो आपका 31 अगस्त के पहले का होना चाहिए। तो बात क्या सच है वो भी हम क्लियर करने का प्रयास करेंगे। और अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं था और आपने उस कैटेगरी से फॉर्म फिल कर दिया तो क्या आपको Reject माना जाएगा या आपको मेडिकल के समय कुछ मौका दिया जाएगा, या एफिडेविट कब चलता है, इस प्रकार का कुछ सवाल जो है वो आज हम क्लियर करते हैं। ठीक है, वीडियो बनाने का मन नहीं था और समय भी नहीं था, उसके बाद भी निकाले हैं आप लोग के लिए। सुनिए, आप लोग पहले जो है पूरा फुल नोटिफिकेशन जो है इसका रीड कर लीजिएगा। हालांकि अभी आपको नोटिफिकेशन हम दिखा नहीं रहे हैं, ठीक है, स्क्रीन पर खुला हुआ है, लेकिन हमको बोलने में फिर बोल नहीं पाएंगे, अगर नोटिफिकेशन दिखाने लगे तो फिर बोल नहीं पाएंगे, इसलिए आप लोग बाद में देखिएगा, पहले मेरा बात सुन लीजिए। आपको पता है कि इस बार कैटेगरी 5 है ई डब्ल्यू एस मिला करके, पिछले बार 4 कैटेगरी था। ठीक है, E W S, general, O B C, S C और एस टी। अब आप जानते हैं कि इस बार ऐसा लिखा गया था नोटिफिकेशन में कि जो है 31 अगस्त के पहले का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, जो भी सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट बनता है। अब सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट कैसे बनता है ये हम बता चुके हैं। ये सेंट्रल लेवल का मतलब ऐसा नहीं कि आपको दिल्ली में जाके बनवाना पड़ेगा, आपके डिस्ट्रिक्ट में ही बनता है सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट। ठीक है, तो आप फॉर्म तो भर दिए लेकिन आपके पास उस समय ये सर्टिफिकेट नहीं था, तो क्या होगा? सुनिए, अब बताते हैं आपको हम घटना। नियम यही कहता है सर कि अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है आपके कास्ट का, तो आपको जनरल कैटेगरी में क्वालिफाई कर लिया जाएगा। कब? अगर आपका अधिक नंबर आया तो। अगर आपके कैटेगरी का, मान लीजिए आप एक एस सी एस टी का कैंडिडेट हैं और आपका नंबर है 60, और 60 नंबर में आपको एस सी एस टी में क्वालिफाई कर देता और आपका भी नंबर उतना ही है, लेकिन आपके पास क्या हुआ, एस सी एस टी का सर्टिफिकेट ही नहीं है, तो आपको जनरल में क्वालिफाई करेगा। और पता चला कि जनरल का तो कटऑफ 80 गया है, तब तो आप क्वालिफाई नहीं हो पाए। समझे कि नहीं? तो गोल गोल आपको नहीं घुमा रहे हैं, अभी आपको पॉइंट पर हम ला रहे हैं, सुनने का प्रयास कीजिए, समझने का प्रयास कीजिए। हम बोर्ड पर इसको बताते, लेकिन फिर समय के अभाव में थोड़ा सा स्पीड में खींच रहे हैं। सुनिए, फिर कभी बाद में क्लियर करेंगे। मेन मेन टॉपिक को कवर कर दें पहले हम। सुनिए, अगर आप मान लीजिए, सुनिए सबसे बड़ा बात हम पहले आपको बता दें, इस बार लगभग स्टूडेंट 90% स्टूडेंट से एभव हमको पता है इस बार कि उसके पास 31 अगस्त के पहले का सर्टिफिकेट नहीं है। अब आप क्या बोलते हैं बोलिए। अगर मान लीजिए आप थोड़ा सा कल्पना कीजिए किसी के पास सर्टिफिकेट नहीं है, समझे, और सब कोई फॉर्म अपने अपने कैटेगरी से ही डाला है, जो उसका रियल कैटेगरी है उसी से डाला है, और सर्टिफिकेट नहीं है, तो क्या सबको जनरल में क्वालिफाई कर देगा? आप ही सोचिए मन में, ऐसा तो नहीं हो सकता कि सबको जनरल में क्वालिफाई कर दिया, तब फिर जनरल वाला कहाँ जाएगा? ओबीसी और एससी एसटी का सीट तो खाली रह जाएगा। समझने का प्रयास कीजिए। इसलिए ऐसा नहीं होगा। नोटिफिकेशन में बहुत कुछ लिखा है, आपको अगर हम नोटिफिकेशन अभी रीड करके दिखाने लगे, एक एक छोटा छोटा चीज़ अगर आप पकड़ने लगेंगे, नोडल फोर्स सीआरपीएफ का, पिछले बार भी नोडल फोर्स सीआरपीएफ थी, हम विशेष घुसना नहीं चाहते हैं, यूट्यूब पे हम ज़्यादा बकवास नहीं देते हैं, अपना काम से काम रखिए, इसलिए आपको बता रहे हैं। अगर घुसने लगे सब चीज़ में तो एक पॉइंट पकड़ के बता दें तो आपको लोग आप लोग का दिमाग घूम जाएगा कि तब तो मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो ही जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास अभी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप पछता रहे हैं कि यार सर मेरे पास सर्टिफिकेट पहले नहीं था, हम भर दिए, अब क्या होगा। अच्छा, अब हमको ये बताइए, फिर से इकतीस अगस्त आएगा क्या? इकतीस अगस्त 2021 फिर से आएगा क्या, जो आप उसके पहले सर्टिफिकेट बना लेंगे? नहीं ना आएगा। तो इकतीस अगस्त के बाद बनाइए सर्टिफिकेट, या अभी बनाइए सर्टिफिकेट, या मेडिकल के समय बनाइए सर्टिफिकेट, बात तो वही है। तभी टेंशन लेके कहाँ मरिएगा। आपका सर्टिफिकेट जो चेक होता है, जो document verification होता है, वो होता है मेडिकल के समय, समझे। पहले आपका एग्जाम होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, उसके बाद मेडिकल होगा। उतना लंबा दिन है ना जी, फिर भी आप अभी बना कर रख लीजिए, या मेडिकल के पास बनाइएगा, फिजिकल के पास बनाइएगा, उसमें टेंशन नहीं है। अब जो नहीं हो पाया उसको लेकर के हम टेंशन क्यों लें? और अगर सब अगर सबके पास सर्टिफिकेट ही नहीं है तो सबको क्या जनरल में घुसा देगा? ऐसा नहीं है, समझे कि नहीं। और अगर कोई कुछ स्टूडेंट इसमें ऐसे भी हैं दिमाग लगाने वाले कि सर ओबीसी का कट ऑफ हमारे यहाँ से अधिक जाता है, जनरल का कम जाता है। देखिए हम बड़ा अच्छा अंदर घुस के ये सब चीज़ कवर कर रहे हैं, किसी को इतना हिम्मत नहीं है कि इतना अंदर घुस जाए। हम जो बात आपको बोल रहे हैं सुनिएगा कि सर ओबीसी का कट ऑफ हमारे यहाँ से कम जाता है, जनरल का कट ऑफ अधिक चले जाता है, तो अगर हम ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं लगाएं तो जनरल में क्वालिफाई हो जाएंगे क्या? बड़ा अच्छा सवाल था उनका। तो अगर सर सबको यही सोचने लगे तो फिर जनरल वाला कहाँ मराएगा? ईडब्ल्यूएस में घुस के। ईडब्ल्यूएस किसके लिए है? उनके लिए दस परसेंट दिया गया है जो जनरल में आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, जिनके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट रहेगा। और आपको हम एक बार बता देते हैं, ये जितना भी आप नोटिफिकेशन पढ़ रहे हैं ना, ये सब लागू तब होगा सर जब आपका जब आपका मेडिकल होगा, उस समय देखिएगा जितना नया नया स्टूडेंट होगा सब नया सर्टिफिकेट बना के ले जाएगा, समझे। और वैल्यू तो रहता है तीन साल पुराना तक का सर्टिफिकेट का, हम जहाँ तक जानते हैं, जहाँ तक हमको पता है कि तीन साल के अंदर का अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है तो उसका वैल्यू होगा। लेकिन अगर स्टूडेंट के पास सर्टिफिकेट बना ही नहीं है, वही ना हम कह रहे हैं कि अगर किसी के पास सर्टिफिकेट नहीं है और सब लड़का गया मेडिकल देने, तो क्या बोलेगा उसको? भगा देगा सबको, और यही बोलेगा कि आप सबको जनरल में क्वालिफाई कर देंगे, तो फिर ओबीसी और एसटी एसटी का सीट कहाँ चले जाएगा?
इसलिए अभी इसमें ना घबराएं, आप लोग को हम बार बार सिखा रहे हैं, जो सर्टिफिकेट आप नहीं बना पाए उसके पहले तब पछता हुए क्या कर रहे हैं, अभी बनाइए या मेडिकल के समय बनाइए, बात तो उसके बाद का ही होगा ना, इकतीस अगस्त के बाद ही जोड़ाएगा आपका। और हमको पूरा विश्वास है सर, मेरे तरफ से आप फुल एकदम कॉन्फिडेंस में रहिए कि आपको Reject नहीं करेगा इस मामले में कि इकतीस अगस्त के पहले का सर्टिफिकेट होना चाहिए, हम जो बोल रहे हैं आपको, ठीक है। जितना भी document verification होता है लेटेस्ट सर्टिफिकेट से होता है, याद रखिएगा, ठीक है। मेन वैल्यू किसका होता है, ये मैट्रिक लेवल का एग्जाम है, इसलिए आप मैट्रिक पास होना चाहिए, आपका मैट्रिक पास का रिजल्ट होना चाहिए लास्ट डेट के पहले का, ये नियम होता है, ठीक है। हालांकि नोटिफिकेशन में लिखा है, हम मानते हैं, इसको एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन ऐसा डरने वाला कोई बात नहीं है। वहाँ पे नया ही डॉक्यूमेंट आपको बनवा के ले जाएंगे ना आप, तो एक्सेप्ट कर लेगा, उसमें डरने वाली बात नहीं। बात दूसरा जरा सा और बात करते हैं एफिडेविट का। अगर आपका कुछ स्पेलिंग गलती हो गया है किसी चीज़ में, सबसे पहले स्टूडेंट को यही दिमाग लगा करके फॉर्म भरना चाहिए। कभी भी आप लाइफ में फॉर्म अप्लाई करें ना सर, तो आप कभी भी आधार कार्ड को देखकर फॉर्म अप्लाई नहीं करें, आप अपने मैट्रिक के मार्कशीट को देखकर फॉर्म अप्लाई करें। आधार कार्ड सर सुधर जाता है दो दिन में, ठीक है, लेकिन मैट्रिक को सुधारने में आपका इंटर भी गड़बड़ हो जाएगा, सब कुछ दिक्कत हो जाएगा। इसलिए आधार कार्ड को सुधरवा लें, सबसे बड़ा बात यह है। और हम तो ये भी कहेंगे कि अगर आपके पास कुछ गलती ज़्यादा नहीं हुआ है, छोटा मोटा गलती हुआ है, तो एक सौ रुपया वाला एफिडेविट बनवा लें, उसमें लिखवा लें कि हम ऐसे ऐसे आदमी हैं, यहाँ के निवासी हैं, मेरा नाम ये है, रोल नंबर ये है, जो गलती विशेष हुआ है उसको अच्छे से कोर्ट द्वारा मेंशन करवा लें। डेढ़ सौ दो सौ रुपया खर्चा होता है, ज़्यादा थोड़ा ना होता है। और बाकी बात है कि फॉर्म Reject का, सुनिए आपको बताते हैं फॉर्म Reject किसका होता है पता है, जो दो नंबर काम करता है। अगर सुनिए, अगर आप भी दो नंबर काम किए होंगे तो आपका भी हो जाएगा, बस यही समझिए। अगर आप कुछ फर्जी सर्टिफिकेट, आप सर्टिफिकेट को अलग प्रिंट करा करके सोच रहे हैं कि जो है हम उसमें डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दें या उसका कुछ नंबर चेंज कर दें, तो बाबू एसएससी है, आजकल ऑनलाइन प्रक्रिया है, वहाँ पर आपका डालेगा ना रोल नंबर, सर्टिफिकेट नंबर, तो आपका पूरा खानदान का डाटा खुल जाएगा। वो सिस्टम है, उस हिसाब से Reject होता है फॉर्म। ऐसे सबका Reject नहीं होता है फॉर्म। कोई बोलता है मेरा छोटा सा फोटो टेढ़ा हो गया है, ये हो गया है, उसमें Reject हो जाएगा। ऐसे फॉर्म Reject नहीं होता है, समझने का प्रयास कीजिए बात, ठीक है। और एक बार मॉडिफाई का ऑप्शन ज़रूर देगा। और ऐसे भी आप एसएससी को मेल कर सकते हैं अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम है तो आपको कोई ना कोई उपाय बताएगा। और बाकी अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मेरा एक टेलीग्राम ग्रुप है all India SSC GD group के नाम से, उसमें आप हमको भेजिएगा अपना पीडीएफ जो आप भरे हैं एप्लीकेशन फॉर्म, उसको हम देख के बताएंगे कि गलत है या नहीं, आपको Reject करेगा या नहीं। अब हम भगवान नहीं हैं, ऐसा हम नहीं कहते हैं कि हम भगवान हैं, आपको जो बोलेंगे वही होगा, लेकिन जहाँ तक हमको पता है Reject नहीं करना चाहिए इस सब छोटे छोटे केस में। जो फर्जी लड़का है, जो ज़्यादा काबिल बना है, है बिहार का, भरा है वहाँ से, असम से, समझे कि नहीं? है यूपी का, भर दिया है पंजाब से, अब उसका सब कुछ मिलना चाहिए, और नहीं मिलेगा तो जाएगा। ज़्यादा काबिल बनता है कि वहाँ का कट ऑफ कम जाएगा इसलिए हम भर दें, तो पछताएगा फिर बाद में। इसलिए ज़्यादा नाटक नहीं करना चाहिए। बार बार हम आपको यही सिखा रहे हैं। ये अभी बात जो आपको हम फिर से बताएं, सुनिए कि document verification को लेकर के टेंशन ना लें। इकतीस अगस्त के पहले डॉक्यूमेंट बनवाने का बात था, अब तो इकतीस अगस्त अब ख़त्म हो गया। अब तो जब भी बनेगा अब इकतीस अगस्त के बाद ही बनेगा ना, इकतीस अगस्त के पहले बनवाने का बात था। तो अब आज डॉक्यूमेंट बनवा लीजिए, कल बनवा लीजिए, या मेडिकल के समय बनवा लीजिए, बात तो एक ही है। इसलिए ये सब टेंशन छोड़ दीजिए। पहले आपका document verification नहीं हो रहा है, पहले आपको बहुत कुछ करना है। और document verification जब होगा ना, बहुत व्यवस्था लग जाता है, समझे। सब सेंटर में ऐसा ऐसा होता है कि मौका दिया जाता है, कहीं सेंटर में आदमी दोगला रहता है, मौका नहीं देता है, मानते हैं हम, लेकिन लगभग में ऐसा नहीं होता है। और अभी से अगर डर डर के रहिएगा तब फिर आगे क्या होगा। इसलिए आपको हम ये समझाने के लिए वीडियो बनाए। और बाकी कैटेगरी कैसे चेंज होता है, कैसे घुसता है, इसके बारे में बहुत चीज़ है। कभी समय मिला तो हमको एक एक चीज़ खोल के बता देंगे, ठीक है। बहुत कुछ बात है, लेकिन हम यूट्यूब पर आके उतना उछलना कूदना नहीं चाहते हैं, इसलिए थोड़ा सा शांत रहते हैं और अपना मगन रहते हैं। और जिसको जो बोलना है बोलने दीजिए। कुछ विशेष बात होगा आप हमसे टेलीग्राम ग्रुप पर आके बात कीजिए ना जी, ठीक है। फिर बाद में मिलते हैं, देखते हैं समय मिलेगा तो बात करेंगे आपसे। धन्यवाद।